पैगंबर मोहम्मद पर टिप्पणी को लेकर जारी विवाद के बीच अब बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का बयान सामने आया है। उन्होंने नुपुर शर्मा का समर्थन किया है। जी हां, दरअसल नुपुर शर्मा को लेकर पूछे गए सवाल पर नीतीश कुमार ने कहा, बीजेपी ने जब एक्शन ले लिया है तो फिर इतने हंगामे की क्या जरूरत है। इसी के साथ उन्होंने कहा कि बीजेपी ने नुपुर शर्मा के खिलाफ एक्शन तो ले ही लिया था, नुपुर शर्मा के खिलाफ केस भी दर्ज हो चुका है, उसके बावजूद भी अगर कोई बात हो रही है तो उस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। कुछ लोग जानबूझकर आपस में झगड़ा कराना चाहते हैं, ज़रूरी नहीं है कि कोई भी चीज़ स्वाभाविक हो। इसके अलावा उन्होंने यह भी कहा कि बीजेपी ने जब नुपुर शर्मा के खिलाफ एक्शन ले लिया है तो फिर इस तरीके से हंगामा करने की क्या ज़रूरत है। कितना भी कुछ कर लीजिए, आपस में कुछ लोग झगड़ा करवा ही देते हैं। बिहार में कोई भी विवाद का माहौल नहीं है। इसी के साथ उन्होंने आगे कहा कि रांची हिंसा के दौरान बिहार सरकार के मंत्री नितिन नवीन पर हमला हुआ। यह झारखंड सरकार का दायित्व है कि इस मामले को देखे और जरूरी कार्यवाही की जाए। आगे नीतीश कुमार ने कहा कि बिहार सरकार ने तत्काल इस मुद्दे को झारखंड सरकार के साथ उठाया है। आपको बता दें कि नुपुर शर्मा ने पिछले दिनों पैगंबर मोहम्मद पर बयान दिया था और उनके इस बयान के बाद काफी विवाद हुआ है। इतना ही नहीं, वहीं दिल्ली में जामा मस्जिद के सामने जमकर नारेबाजी भी की गई थी। दूसरी तरफ यूपी के प्रयागराज में भी जमकर हिंसा फैली। यहां पर पुलिस पर पथराव भी किया गया। Bureau report, I P N.